हाई दोस्तों मेरा नाम संदीप है और आप सभी का बूत-बूत स्वागत है टेक ड्रोइड हिंदी में तो दोस्तों आज किस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूं एक DSLR एप के बारे में ज्या दोस्तों अगर आप अपने फोन से फोटोग्राफी करते हैं और अपने कैमरे से भी तो कर सकते हैं लेकिन नए यहार फोन की कैमरे में उतना पावर नहीं होता है जितना आपको अलग से आप सब्सक्राइब करें पावर को बढ़ा सकते हो तो इसलिए वीडियो को इन दर देखते रहे उसके बारे में आपको बताएंगा और रीटेल से जानकारी आपको मिल जाएगी वीडियो सुरू करने से पहले अगर आपने दिए लाइक करदे सब्सक्राइब inc नहीं किया है छैनल को चैनल को subscribe कर दें और इस वीडियो को share कर दें जितना हो सके ताकि और भी लोग जान पाएगे तो देखिए इसका नाम जो है ना टेलिपोर्ट है और ये मोडेड वर्जन है तो ये आपको प्ले स्टोर पे ऐसे भी मिल जाएगा लेकिन इसका जो डानलोड लिंक मिलेगा आप वहीं से डानलोड करोगे इसमें आपको बहुत सारे फीचर मिलेंगे ठीक है तो डिस्क्रिप्शन से डानलोड किजिएगा अब देखो ये ओपिन करने के बाद ना इसमें नॉर्मली आपको मिलता है सेटर बटन तो ये देखिए जो भी फोटो आप लोगे सेल्फी लो या कोई सामने परसन खरा है उस तरह से लो देखिए उसके बाद में एफटए होता है उसके बाद ये देखिए कलर चेंज हो गया लेकिन ये मैरा मैं Newこちら नहीं है यह आप हमें कस्टूमाइज करना पास पड़ता है यहा πेर देखिए बेग्रांड कलर या तो रिमूब करना है तो ब्लैक कर सकते हो उसको बाइव बैग्रॉण्ड कलर पर रिक्लिक करने के बाद रखेए कुछ और बैग्राउंड अपका चेंज हो गया और clarity भी बहुत जादा रहेगी और यहां पर DSLR में बात होती है बलर की अगर अगर आपको बलर करना है तो वह भी आप खड़ सकते हो ऐसा नहीं है कि मैंने बस background बेगरंड चाहेंगे लिए बता रहा हूं आपको नहीं आप चाहू ना background में बलर करना तो वह आप कर सकते हो अगर आप यहां पर चाहो तो वह भी आड़ कर सकते हो यहां पर देखिए background blur में जाता है slide करने के बाद उसके बाद मुझे यहाँ पर अगर उसका effect बढ़ाना है तो यह देखे background blur कितने मस्ट से यहाँ पर हो गया और बिल्कोल यहाँ पर unique लग रहा है देखने में तो आप अपने phone से मस्ट मस्ट selfie ले सकते हो और इसमें mode version है तिसमें special special effect भी developer ने add किया है तो इसे आप मस्ट download किजिएगा और इस video को ज़रूर share किजिएगा और देखिए setting भी काफी minimal है सब कुछ यहाँ पर आपको कोई add वगर नहीं देखने के लिए मिलता है और back camera से front camera आप इजले तरीके से switch कर सकते हो तो काफी clean interface है ना ISO control ना high dynamic range control है सब कुछ यहाँ पर इजी लगता है देखने में और use करने में भी इस video को लाइक कर दें अगर आपने subscribe ने कि हमारे चैनल को चैनल को subscribe कर दें ताकि और भी लोग इस बारे में जान पाए और वी interesting इंट्रेस्टिंग वीडियो में अपलोड किया है बहुत सारे आप उससे भी चेक कर सकते हो description में link मिल जाएगा और interesting tips to trick वीडियो में लेके आते देता हूँ इसलिए जरूर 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 जूरेड यह चैनल से subscribe कर लीजिए वीडियो के नीचे कमेंट कर दें best camera app